लेकिन बहुत ही अच्छा बात है विचा फालिंग कंपार्ट इस फॉर्म वें सोडियम बर्न इन एक्सेस ऑफ एयर यार सोडियम हमेशा बना तक है पारोक्सड यह नहीं वैलेंसी एक होती है लिथियम दो और पोटेशियम रोबीडियम सीजियम वाले हाफ तो जब वैलेंसी प्रवान होगी तो इसका अलब है यह वाला किस होगा ना क्यूंके ने की भी वन होती है ने टू ओटो फिर एस्टो एस फोर एस ग्रेट एफनेटी फॉर वाटर विकॉस एसट फॉर्म हाइडरेट विद वाटर यानि ऑप्शन डे पिर कहरें विचा फॉलिंग इस नॉट अंडर इस्टेशल कंपाओं यह तो इंडर इस्टेशल है यह विए इंडर इस्टेशल है यह भी है सिर्वी टू ओफाइव नहीं है नहीं पूचा है यह खाल रहे है पिर मोनो सक्राइट कंटेंट 3-10 कारवण एटम यह हम लोगों नहीं थियोरी में करा था बायो गैमिस् यह पहले वाले के इसमें ना जिंग रिडियूस कर रहा है एज पॉजिटिव को एज टू पे और दूसरे वाले में एस सो फोर माइनस दू को एस सो टू में तो ख्रैक्ट आफसर हो जाएगा एंसे फिर गहरें गिलास क्या होता है तो भाई यह तो बहुत असाने सुपर स्टेटमें रिडर्दिग सालाइन हईडराइड जिनरा इन इंग आउनिक हईडराइड गयते यह तो सब्सक्राइब पाद्ट है तो ख्रैक्ट आंसर होजाए का ऑप्शें नहीं है पिर कह रहे हैं SN2 reaction and symmetric carbon of compound always gives तो इसका correct answer है product with opposite optical rotation ये भी अमने किलास में किया था अब देखो ये ट्रिक्स बहुत मैंने इतमे जोड दिया था कि ये alkynes हैं तो जो convert होती है अब देखो basically तीन possibilities होती है कि अगर simple nickel के साथ करोगे तो alkyne में convert होगी ठीक है lintar catalyst on nickel में करोगे तो बनेगा cis यानि दोनो hydrogen एक साथ दो leagen opposite side और अगर nickel के साथ lithium और ammonia भी मिला लोगे ठीक है तो फिर बनेगा trans यानि H opposite side पर CL opposite side पर सो यहां यह option D is my correct answer अगर कभी chemistry कम मुश्किल नहीं था लेकिन मेरी trick से करो ज्यादा दर वही चीज़ें जो मैंने के लास में कराई हैं था chemical reaction in which reaction require higher amount of activation energy यह क्या होते हैं बहुत ज्यादा activation energy फिर क्या होंगे इसलो reaction फिर इन दोस reaction with determination of enthalpy value is difficult by experiment in such cases enthalpy value can be calculated by इसलोग नियुमेडिकल भी हमने किये इसके magical ट्रक्स है आई यूपी एसी नेम आफ दर गिवन compound वेल देखो भाई यहां पर वैच लगा है और एक मिथाईल गुरूप सेकेंड कारवन पर और एक इतर भी है तो इसका option D था 2,4 dimethyl hexanode फिर कह रही हैं कि पही एक्स डेरिवेटिव दा रिंग एंड डायरक और थो एन पैरा इन एक्स और तो पैर और डियक्टिव एंड से हलोजन होते हैं और एक ही हलोजन दिया है और वह क्या है बी आर तो भी ऑफकुर्स reaction यहां पर होगा बी आर अब आओ भाई जो हम आने बिक थिरी करवाई थे मैंने reaction के याद होगा तो हम लोगों को हाँ यह वाले मैंने कहाता है फिपर में बहुत आ रहे हैं देखो PCL5 एथनॉल को PCL5 के साथ रियक्ट कर रहाते हैं तो क्या बनता है कि सीटु एजफाइव सीएल पीओ सीएल थील थी तो यह तो मेरा हो गया PC कि सीटु एजफाइव सीएल आगे जब इसको एजी एनोटू से करवाएंगे तो क्या बनेगा भाई यह सी करेक्ट होगा सीटू फाइव एनोट नुमारिकल था केमिकल अनाइलेसिस ऑफ कंपाउंड हैंविंग मॉलेकिलर फार्मूला तो यहां वेड गलत दिया था वन नाइंटी एड था ठीक है और देखो यह करेक्ट ऑप्शन होगा क्योंकि दो ब्रोमीन है वेड वन सेवेंटी हो जाएगा 85 टूज़ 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 और वन फोर्ज़ज़ तो वन नाइंटी एड इसका अंसर हैंगा तो भी यह तो क्रेक्टिस्टिक है पाइब रिजल्ट स्वाम फोर्फ ऑफ प्रॉपिंग आप्वर्ट फॉपर यह तो सारी क्रेक्टिस्टिक सें तो भाही है नन ओफ अब आफ होना चाहिए था ठीक है फिर विच अफ़लिंग इस पेपर में जाते कि इसमें भी देखें आंसर चो की में था एट कॉंस्टन तंब्रेचर मोर एसो टू फॉर्म एट इकलिवरियम इफ टोटल प्रेशर इस इंक्रीज वाई कैसे हो सकता है ब्रेशन इंक्रीज होने पर तो वहां जाएगा जानम्बरों मुल्स कम होगे वैसे भी एक्जोथर्मिक रियक्शन होता है ख्योंड इस तर नम्बरों मुल्स करेंगे तो हुआ जाएगा नम्बरों मुल्स जादाया है निक है राइट साइट पर ऐसलявू होती है फिचर फालिगीस नौ टू पर फाल्श्रो फॉर्स तर्मो दैनिक्स तो टोटल हीट फॉड्ग इस नाज्यएं इस कन्ज व screens gin leads सब्सक्राइब करें यह नहीं होता भाई तो गलती ऑप्शन दी में फिर कहरें नाइट्रोजन एंड फोस्पोरस है थिरी पेर्स ऑफ देर वैलन्स एलेक्टरॉन अन्पेर्ड विकॉस अफबाव प्रिस्पल हुंस रूल हाइजनबर्ग तो यह हाइजनबर्गन से टेनिटी प्रिस्पल के तहते हैं फिर इस्टेबिलिटी ऑफ आइनिक क्रिस्टल डिपेंड फिरस्पली ऑन तो लेटर्स इनर्जी ऑफ कि एंगे कहे रहे हैं कि कौन सा वाला जो है हाई यस वाइलिम पॉइंट होगा तो सारे एस ब्लॉग के दिया है इस ब्लॉग में सबस्द हाई लिए हाई वाइलिम पॉइंट बैरिलियम क्या होता है राइट टॉप लेफ बॉट्म राइट टॉप के ट्रिक बताई थी पैंदा फॉलिंग रियक्शन इस बैलन्स वोट इस नियेट चार्ज है इसका थोड़ी से हमें वर्किंग करनी पड़ेगी बच्चों पहले तो हम इन रियक्शन को बैलन्स करना पड़ेगा अम एट एच प्लस एमनो फोर एफी प्लस टू तो यहां से प्लस टू प्लस थी राइट चार्ज पूछा है तो इसमें प्लस फाइफ आ जाएगा ऑन राइट फिर गह रहे हैं प्रोड़क्ट के ओफा रियक्शन एक्टस कैटलि यह भी हमारा केमिकल गानेटिक से चेप्टर में था इंदा फॉलिए रियक्शन अब दिखो यहां बड़ी दिल्चिस बात है ब्रोमीन की ऑक्सिडेशन इस्टेट जीरो है यहां माइनस वान है यहां प्लस फाइब तो दोनों बाते हो रही है ना रिद्यूस भी हो रहा है और ऑक्सिडाइज भी हो रहा है तो क्रेक्ट अंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी फॉलिंग इस यार क्रेक्ट था स्कॉर्पे कैसे है इस विटामिन सी होता है C6H8O6 इसली डिस्ट्रॉइब आ ऑक्सिडेशन बिल्कुल जी इस डेशिएंसी कॉस एनीमिया इट हेल्स इन इंधर रियक्शन येस ये फॉस्टीन को जो हम बनाते हैं क्लोरोफर्म से बच्चो तो नेगटिव कैटलिस होता है और यह हमारी बुक का ही रियक्शन है कैटलिस्स की एक अलग से मैंने वीडियो भी दी थी और पढ़ाया तो भी था टू परसन अधाइल अलकॉल में प्लेक्शन रियक्शन रियक्शन वैडियेबल ऑक्सिडेशन स्टेटर फ्रांजिशन कंपाउंड इस ड्योटो तो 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 इसका क्रेक्ट आउंसर ये थोड़ा सा ना इन्होंने ऑप्शन में मिस्टेक हो गई थी ओना चाहिए ता लाड डिफरेंस बिट्वीन 4s and 3d orbitals ठीक है भई फिर उसके बाद है लोवर पार्ड ऑस सॉल्वर प्रोसेस हैं इस बिन कोल ड्यूरिंग दा मैनुफेक्चर ऑफ सोडा एश तो ये एस ब्लॉक एलिमेंट की प्लेलिस से मैंने सॉल्व कराया था पुरा इट डिक्रीज ता सॉल्वलेटी ऑफ सोडियम ब